हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज रात जितने भी प्रश्न आप सभी को करा रहे हैं, इन सभी प्रश्नों को देख के कल आप पेपर देने चले जाइए। आपको मैक्सिमम क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन कराएंगे, इन्हीं सभी क्वेश्चनों में से आपके आने वाले हैं। तो आपका समय न गंवाते हुए चलिए सीधे प्रश्न को हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका पहला नंबर का सवाल क्या है कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र लेखक हैं, यानी कि आपको बताना है कि पंडित प्रताप नारायण जो मिश्र हैं किस युग के लेखक हैं। इसी सीधे आप याद ये रखिए कि ये भारतेंदु युग के लेखक हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। जितने भी प्रश्न करा रहे हैं एकदम रट लीजिए, ठीक है। आप जल्दी से सभी क्वेश्चनों को एकदम रटिए। देखिए आपको दूसरा नंबर का क्वेश्चन बता रहे हैं, गुनाहों का देवता रचना की विधा है, यानी कि गुनाहों की देवता किस विधा की रचना है, सीधे सीधे आपको ये बताना है। तो गुनाहों की देवता क्या है, एक उपन्यास है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि हंस पत्रिका के संपादक कौन है, तो आपको बताना है कि जो हंस पत्रिका है इसके संपादक कौन है। तो हंस पत्रिका के संपादक मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का कि कलम का सिपाही विधा है, यानी आपको बताना है कि कलम का सिपाही कौन सी विधा है। तो कलम का जो सिपाही एक प्रकार की जीवनी है, क्या है, एक प्रकार की जीवनी, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगले प्रश्न को देखिए पांचवा नंबर का कि लहरों का राजहंस के लेखक हैं। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी फ्रेंड्स जितने भी छात्र हैं 22 फरवरी को हिंदी का पेपर देने जा रहे हैं, तो इसका जो है सभी को जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं आप सभी क्वेश्चन को एक दो बार जरूर फास्ट, फास्ट करके जरूर देख लीजिए, ठीक है। देखिए लहरों के राजहंस किसके द्वारा लिखा गया है, तो आपको बताना है। इसका सही जवाब क्या होगा, मोहन राकेश। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है आपका कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या मतलब एक हैं, यानी कि ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी क्या हैं, तो एक कवि हैं, उपन्यासकारक है, आलोचक है, नाटककार हैं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी एक कवि भी हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, आकाशदीप के लेखक बताना है कि आकाशदीप के लेखक कौन है। तो आकाशदीप के जो लेखक है कौन है, तो फ्रेंड्स आप सभी को ये प्रश्न तो एकदम रटा गया होगा, ठीक है, कि कौन है। तो आकाशदीप के लेखक जो है जयशंकर प्रसाद जी हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि मैला आंचल के रचनाकार कौन है, यानी मैला आंचल के रचनाकार आपको बताना है कि कौन है। जैसे मोहन राकेश जी हैं, फणीश्वर नाथ रेणु हैं, प्रेमचंद्र जी हैं या जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठीक है। तो मैला आंचल किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया है फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए केशवदास काव्यधारा के कवि है, यानी कि आपको बताना है कि जो केशवदास जी हैं किस काव्यधारा के कवि हैं। रीतिबद्ध हैं, रीति सिद्ध हैं, रीति मुक्त हैं या प्रयोगवादी हैं। ठीक है, तो देखिए ये क्या है कि केशवदास काव्यधारा जो है रीतिबद्ध धारा के कवि हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न है कि रामचंद्रिका रचना है, यानी रामचंद्रिका किसकी रचना है। तो देखिए केशवदास, बिहारी लाल, घनानंद या भूषण। तो रामचंद्रिका जो रचना है केशवदास जी का है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, करुण रस का अस्थायी भाव क्या है। तो करुण रस का अस्थायी भाव आप सभी को पता है कि शोक होता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए बारह नंबर का कि सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात मनो नीलमणि शैल पर आतो प्रयोग प्रकाश, इसमें कौन सा अलंकार है। ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं अभी तक। तो इसमें कौन सा, जब मनो जनु जानो इस प्रकार से शब्द वाक्य मिलते हैं तो वहाँ पे जब अलंकार पूछता है तो हमेशा उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आपसे पूछा है कि रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं। ये भी प्रश्न आपको कई बार रिपीट करा चुके हैं। तो कितने चरण होते हैं, तो टोटल चार चरण होते हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न को ध्यान दीजिए कि अधिग्रहण शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है। तो देखिए इसमें क्या जुड़ा है, अधि शब्द जुड़ा है ना, अधिग्रहण में जुड़ा है अधि, तो यहाँ पे आपका उपसर्ग क्या हो जाएगा, अधि, इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पंद्रह नंबर का कि प्रत्येक कितने भेद होते हैं, तो प्रत्येक टोटल दो भेद होते हैं। तो ये भी प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं। ठीक है, आप डेली बाय डेली मेरा वीडियो देख रहे होंगे दो तीन दिन से, तो सभी प्रश्न आपको एकदम चुटकियों में आ रहा होगा। ठीक है, सभी प्रश्न आपको याद हो गए होंगे। अगला प्रश्न देखिए, तिरंगा में कौन सा समास है। देखिए यहाँ पे क्या है कि तिरंगा में देखेंगे तो इसका मतलब होता है कि तीन रंगों का समूह, तीन, तिरंगा का मतलब होता है कि तीन रंगों का समूह। और जहाँ पे आपका संख्या एक आने लगता है तो वहाँ पे कौन सा समास होता है, तो वहाँ पे होता है द्विगु। कौन सा समास होता है, द्विगु समास। ऑप्शन देखिए यहाँ पे दिया है तो यहाँ पे है द्विगु समास। तो तिरंगा में पूछेगा तो द्विगु समास, या चौराहा में पूछे आपसे कि चौराहा में कौन सा समास, तो द्विगु समास। ठीक है, यानी कि जिसमें त्रिमुख पर पूछे तो इसमें कौन सा समास है, तो द्विगु समास। ये सब आपका समास है। ठीक है, अगला देखिए प्रत्येक शब्द में कौन सी संधि होती है, तो देखिए आपका आधा द आ जाए, आधा य आ जाए, ठीक है, तो जहाँ पे आधा व आ जाए यहाँ पे आपके जो समास होता है यण संधि होता है, सॉरी दोस्तों समास करें संधि, यहाँ पे कौन सी संधि है, यण संधि है। तो जहाँ पे देखिए यहाँ पे आधा त है ना, तो यहाँ पे कौन सी संधि होगी? यण संधि। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए अट्ठारह नंबर का सवाल कि खीर का तत्सम रूप है, यानी खीर का तत्सम रूप क्या होता है, तो इसे याद रखिए। जैसे एक आपका आंसू का पूछता है बार बार पेपर में कि आंसू का तत्सम क्या होता है, तो आंसू का होता है अश्रु, क्या होता है? अश्रु, याद रखिएगा। इसी तरह खीर का जो तत्सम होता है क्षीर होता है, क्या होता है? क्षीर होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि खीर का क्या होता है? क्षीर होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर का कि नद्य शब्द का वचन बताना है और विभक्ति बताना है कि नद्य जो ये लिखा है इसमें कौन सा वचन है और कौन सा विभक्ति है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे नद्य में आपका चतुर्थी विभक्ति एक वचन रूप होता है, तो इसका सही जवाब टी वाला ऑप्शन सही है। आपका अगला नंबर का सवाल देखिए बीसवां नंबर का कि हसित्यथा धातु का वचन बताना है और क्या बताना है इसमें? पुरुष बताना है आपको। तो हसित्यथा में जो होता है द्विवचन और मध्यम पुरुष होता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए कल के पेपर के लिए इस प्रश्न को तो एकदम तैयार कर लीजिए। ठीक है, ये बाईस फरवरी का एकदम एक प्रकार का वायरल प्रश्न है, इसको एकदम तैयार कर लीजिए। आप सभी को बता देते हैं सेम टू सेम इसी प्रकार से आपका प्रश्न देखने के लिए कल के पेपर में मिलेगा। देखिए आपका प्रश्न क्या है कि कुसंग का ज्वार सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति और सद्वृद्धि का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भय क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बधी चक्की के समान होगी, तो उसे दीन दीन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहु के समान होगी जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। ठीक है, तो देखिए इस प्रकार के जो प्रश्न है इसे ज़रूर आप तैयार कर लीजिए। तो चलिए इसका देखिए आपको बता दें, पहले नंबर तो इसे याद रखिए कि जो ये लिया गया है किस पार्ट से, तो मित्रता नामक पार्ट से लिया गया है। ठीक है, तो देखिए ये क्या है आपका कि मित्रता नामक पार्ट से लिया गया है। इसका पहचान कैसे करेंगे, तो यहाँ संगति शब्द लिखा है ना, संगति क्या होता है, जब दो मित्र आपस में मित्रता करते हैं तब संगति उसे बोलते हैं, और संगति से आपका निकलेगा मित्रता। और ये जब मित्रता नामक पार्ट से लिया गया है तो इसके लेखक कौन है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से इसे याद रखिए। अब देखिए क्या करना है आपको, अब इसका पहले नंबर संदर्भ लिखना रहेगा। तो देखिए यहाँ पे संदर्भ आप कैसे लिखेंगे, लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड के मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। आपको इतने बार संदर्भ करा चुके हैं कि आप यदि देख रहे होंगे तो आपको ये संदर्भ देखते देखते एकदम याद हो गया होगा। ठीक है, नामक पाठ से लिया गया है। इसके जो लेखक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। अब देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करेंगे आप, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए। देखिए आप सिर्फ एक बार देख लीजिए, इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में इस प्रश्न का आंसर लिख के चले आइएगा। देखिए बुरी संगति जो होता है, देखिए फ्रेंड्स आपका यदि संगति जो है, दो जो मित्र है उसका बुरी कुछ आदतें हैं तो आप कुछ दिनों के बाद उसकी बुरी आदतें आपको भी लग जाती है, देखे होंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे अपने शब्दों में लिखना पड़ता है कि बुरी संगति भयानक रोग के समान है, यह अच्छे गुणों का विनाश करने के साथ बुद्धि को भी नष्ट कर देती है। अगर किसी युवक की संगति बुरी हो गई हो तो वह पत्थर की चक्की की भांति इसके पैरों में बंध जाती है, ठीक है, वह गतिहीन हो जाता है, उसकी बुद्धि भी नष्ट हो जाती है। जैसा उसका जो बुरी आदतें रहेगा, जो अच्छे मित्र भी रहते हैं, धीरे धीरे उसके देखे होंगे आप अपने गांव में अपने मित्र के साथ देख लीजिए, आपका मित्र यदि अच्छा है तो आपके जो उसका प्रभाव पड़ेगा अच्छा पड़ता है, यदि उसका बुरा मित्र है तो उसका प्रभाव आपको बुरा ही पड़ता है, आप उसको देखे होंगे। तो यही चीज़ यहाँ पे कहा जा रहा है। वह दिन प्रतिदिन विनाश की गर्त में गिरता चला जाता है, किंतु अच्छी संगति मिल जाए तो बुरी संगति में पड़ा व्यक्ति गर्त से निकलकर सारी बुराइयों से मुक्त होकर प्रगति के पथ पर, ठीक है, प्रगति के पथ पर चलने लगता है, ठीक है। तो इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स, कल के पेपर में ये प्रश्न आपको जरूर देखने के लिए मिलेगा। तो जितने भी प्रश्न करा है इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, और जितने भी पेपर करा है यदि आपके पास समय है तो उन सभी प्रश्नों को फास्ट ट्रैक रिवीजन देख लीजिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखें तुरंत उसका सही आंसर करके आए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।